IAS PCS के स्टडी प्लेटफॉर्म पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि इस प्लेटफॉर्म पे हम लोग घटना सार पढ़ रहे हैं, current affairs. तो आज हम लोग जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है उत्तर प्रदेश <clears throat> समसामयिकी, ठीक है, यूपी स्पेशल का जो current affairs है वो हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है कि बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश का पहला सौर ऊर्जा एक्सप्रेसवे बन गया है, ठीक है। क्या नाम है इसका? बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे। अब ये बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे जो है इसके किनारे 1700 हेक्टेयर भूमि पर सोलर प्लांट लगाने की योजना बना रही है उत्तर प्रदेश सरकार। क्या फ़ायदा होगा इससे? <clears throat> इससे ये फ़ायदा होगा कि जो इसके आसपास जो घर हैं, ठीक है, उनको आसानी से बिजली उपलब्ध हो जाएगी, ठीक है। एक लाख से अधिक घरों को बिजली आपूर्ति हो जाएगी। इस परियोजना का जो जीवन काल है वो 25 साल होगा, ठीक है। आगे बात करते हैं कि इस परियोजना की जो ऊर्जा, मतलब कितनी ऊर्जा पैदा करेगा ये, तो 550 मेगावाट की ऊर्जा ये पैदा करेगा। उसके बाद किस किसके द्वारा इस योजना को क्रियान्वित किया जा रहा है, तो उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस औद्योगिक विकास प्राधिकरण यूपीडा, यूपीडा की स्थापना हुई थी 2007 में, ठीक है। <clears throat> Next है, बुंदेलखंड पर सोलर प्लांट क्यों लगाया जा रहा है बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के किनारे? क्योंकि यहाँ भूमि सरलता से उपलब्ध है और शुष्क क्षेत्र होने के कारण मौसम यहाँ पे साफ रहता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें कितने जिलों में होगा ये, कितने जिलों से होकर गुजरेगा एक्सप्रेसवे? सात जिलों, चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा, जालौन, औरैया और इटावा, ठीक है। 296 किलोमीटर लंबाई याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। 296 किलोमीटर लंबा और चार लेन वाला एक्सप्रेस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, सहारनपुर में टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की आधारशिला रखी गई है। किन्होंने? मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रखी है ये आधारशिला। किसके परिसर में? तो आईआईटी रुड़की परिसर में इसको बनाया जा रहा है, ठीक है। ये क्या करेगा? ये केंद्र फाइव जी को एआई से जोड़ने और सिक्स जी लॉन्च करने पर शोध करेगा, रिसर्च करेगा। तो क्या होगा, इस पहल से रोजगार जनरेट होगा, ठीक है। राज्य के युवाओं को रोजगार के महत्वपूर्ण अवसर प्रदान करने प्रदान करेंगे। इसके अलावा दूरसंचार क्षेत्र में नवाचार और विकास को भी बढ़ावा मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा जो है वो गोरखपुर में एक्वा पार्क खुला है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जो उत्तर प्रदेश का गोरखपुर जिला है वहाँ के सदर तहसील के ताल कंदला में, तो अगर हो सकता है कि गोरखपुर ना दें, गोरखपुर ना दे के अगर सदर तहसील का नाम दे दिया तो आपको तहसील का नाम याद रखना है ताल कंदला। वहाँ पे एक्वा पार्क खोला गया है, ठीक। एक्वा पार्क क्यों खोला गया है कि जो मछलियाँ हैं उनकी नई नई प्रजातियाँ तैयार की जाएंगी, उनके बीज को लेकर अध्ययन किया जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें होंगी यहाँ पे। नेक्स्ट है, तीन से छः साल के बच्चों के लिए हॉट कुक्ड मील, ये जो डेट है, अब सॉरी डेट कह रहे हैं, ये जो साल है इसको याद रखिएगा, तीन से छः साल, ठीक है। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तीन से छः वर्ष की आयु के बच्चों के लिए हॉट कुक्ड मील योजना की शुरुआत की है। कितने बच्चों को लाभ मिलेगा? अस्सी लाख बच्चों को लाभ मिलेगा। जो मध्याह्न भोजन मॉडल है उसी का अनुसरण करते हुए इस योजना को शुरू किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आईआईटी कानपुर द्वारा ATMAN उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की गई है। क्या है ATMAN का मतलब? Advance technology for air quality I indicators नामक, मतलब कि एयर के क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए एक टेक्नोलॉजी है जिसका नाम है ATMAN। किसको द्वारा विकसित किया गया है? तो आईआईटी कानपुर के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। गंगा डॉल्फिन, ये इंपॉर्टेंट है। गंगा डॉल्फिन को उत्तर प्रदेश का जलीय जीव घोषित किया गया है। इससे पहले गंगा डॉल्फिन को <clears throat> राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया था 2009 में, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। गंगा डॉल्फिन का जो दिवस मनाया जाता है वो पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है, डॉल्फिन दिवस। उसके बाद हम्म और उसी के एक दिन बाद छः अक्टूबर को गंगा डॉल्फिन को जलीय जीव घोषित कर दिया गया, ठीक है। गंगा डॉल्फिन की आबादी उत्तर प्रदेश में लगभग 2000 के बराबर है। इसका वैज्ञानिक नाम प्लेटनिस्टा गैंगेटिका है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये संकटग्रस्त श्रेणी में है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। हो सकता है कि अगर उसमें स्टेटमेंट के फॉर्म में आ जाए तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हम्म गंगा डॉल्फिन का शिकार वही अब आईयूसीएन की संकटग्रस्त श्रेणी में है, इसका मतलब अगर शिकार करेगा कोई तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत उसको दंडनीय अपराध दिया जाएगा। नेक्स्ट, मिशन शक्ति अभियान महिलाओं से संबंधित है, इसके चौथे चरण को शुरू किया गया है, ठीक है। तो हमारे वही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने शुरू किया है। क्या उद्देश्य है इसका? महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से इसको शुरू किया गया है, ठीक है। कब शुरू? अभी तो चौथा चरण है 2023 में। पहला चरण कब था? शुरुआत कब हुई थी? 2020 में, ठीक है। नेक्स्ट है महिला मिशन, मिशन महिला सारथी का पहल। इसमें क्या है, इस पहल में क्या किया जाएगा? पहले तो अयोध्या से इसको शुरू किया गया है, ठीक है। इसमें 51 बसों को हरी झंडी दिखाई गई है। ये जो बसें हैं ये कौन चलाएगा? यहाँ पे विशेष रूप से इसका संचालन महिला ड्राइवर और कंडक्टर भी महिलाएं होंगी, ठीक है। नेक्स्ट, लखनऊ के लखनऊ में नौसेना के शौर्य संग्रहालय का शिलान्यास किया गया है, ठीक है। कहाँ पे? स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम के पास इसकी स्थापना की गई है, ठीक है।
फिर आदि गंगा के रूप में ये इसको, ये अपनी पहचान बनाएगा। क्या किया जाएगा इसमें, संग्रहालय में कौन-कौन सी चीज़ें होंगी, तो नौसेना से संबंधित जो भी चीज़ें होंगी, जो भी कार्य मुक्त हो चुके युद्धपोत होंगे, जलयान होंगे, वहाँ पे इनका प्रदर्शन किया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। श्री अन्न महोत्सव, श्री अन्न महोत्सव की डेट आपको याद रखनी है, तीन दिवसीय था, सत्ताईस से उनतीस अक्टूबर, मतलब सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस अक्टूबर, तीन दिन चला। कहाँ पे चला है? लखनऊ में चला है। ठीक है, फिर यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे एक राज्य स्तरीय बाजरा कार्यशा-, कार्यशाला का आयोजन किया गया और कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्यमंत्री जी ने किया है। ठीक, तो इसमें क्या किया गया, यहाँ पर बाजरा उत्पादन के लिए जो किसान अच्छा कार्य कर रहे हैं उनको सम्मानित किया गया है। ठीक है, अच्छा और क्या चीज़ें इसमें की गई हैं, देखिए इसमें ये कहा गया है कि जो राशन कार्ड धारक हैं उनको पैंतीस किलो राशन दिया जाता था, तो पैंतीस किलो राशन में चौदह किलो गेहूं और इक्कीस किलो चावल दिया जाता था। तो अब क्या, क्या कहा गया है कि गेहूं तो चौदह किलो ही दिया जाएगा, लेकिन ये जो इक्कीस किलो चावल दिया जाता था इसमें दस किलो बाजरा और ग्यारह किलो च-, चावल दिया जाएगा। ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, अपना खुद का सैटेलाइट कौन प्रक्षेपित करेगा, कौन बनाएगा, तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। ठीक है, इसने, अ, ये पहल शुरू की है। तो इस परियोजना में ए एम यू के संस्थापक सर सैयद अहमद खान के नाम पर पहला उपग्रह या सैटेलाइट जो है वो लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, तो इसको या इसको ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट, जनजातीय संग्रहालय। उत्तर प्रदेश सरकार ने मिर्जापुर, सोनभद्र और महाराजगंज में जनजातीय संग्रहालय की स्थापना की है। ठीक है, हाँ, इसको ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट है, आरबीआई ने यूपी स्थित यूसीसी बैंक का लाइसेंस, अब ध्यान रखिएगा यहाँ पे एसबीआई भी दे सकता है, लेकिन एसबीआई तो होगा नहीं क्योंकि लाइसेंस कौन रद्द करेगा, आरबीआई। ठीक है, तो आरबीआई ने यूपी में जो बैंक है यूसीबी, उसका लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। क्या है यूसीबी? अर्बन कोऑपरेटिव बैंक। ठीक, कहाँ पे स्थित है? सीतापुर में। ठीक, क्यों रद्द कर दिया, क्या कारण था कि जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक था उसने अपने बैंकिंग कारोबार को बंद कर दिया था, खुद ही बंद कर दिया था। ठीक है, इसलिए आरबीआई ने उसका लाइसेंस रद्द कर दिया। नेक्स्ट है अंतर्देशीय, ये भी इंपॉर्टेंट है, महिला पालन, सॉरी अंतर्देशीय मत्स्य पालन में उत्तर प्रदेश का स्थान जो है वो प्रथम है। तो अ, अगर ओवरऑल बात करें पूरे वर्ल्ड में तो मत्स्य पालन में पहला नंबर किसका है? चाइना का। दूसरा नंबर किसका है? भारत का। और अंतर्देशीय मत्स्य पालन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। तो ये जो अवार्ड है ये कहाँ पे दिया गया है? ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस इंडिया। ये कहाँ पे कॉन्फ्रेंस हुआ है? अहमदाबाद में, वहीं पे ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट, हलाल सर्टिफिकेशन वाले उत्पाद की बिक्री पर रोक लगाने वाला कौन सा हमारा राज्य है? तो उत्तर प्रदेश। ठीक, ऐसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो किस किस उत्पाद पे लगाया गया? देखिए, कौन कौन से प्रोडक्ट्स पर? डेयरी प्रोडक्ट्स, कॉस्मेटिक, साबुन, तेल, इन सब के लिए भी इस पे देखिए पहले क्या होता था, पहले जो हलाल सर्टिफिकेट है 1974 से शुरू हुआ, पहले सिर्फ मांस से जुड़े उत्पादों के लिए दिया जाता था, लेकिन अब बाद में क्या किया गया कि इन सारे प्रोडक्ट्स पे भी दिया जाने लगा। तो अब इन सारे प्रोडक्ट्स पे इस सर्टिफिकेट को बैन कर दिया गया है। नेक्स्ट है अनपरा ई तापीय परियोजना को मंजूरी दे दी गई है उत्तर प्रदेश में। तो अगर पूछा जाएगा कि अनपरा ई तापीय परियोजना किससे संबंधित है, तो बिजली की कमी को दूर करने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत निगम लिमिटेड, ठीक, 1980 में इसकी स्थापना हुई थी। तो इसने अनपरा ई तापीय परियोजना के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। कहाँ पे? तो सोनभद्र जिले में ये लगाया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। उत्तर प्रदेश में सेफ योजना, सेफ योजना है महिलाओं और लड़कियों की सुरक्षा को बढ़ाने के लिए ये योजना शुरू की गई है। नेक्स्ट है नंदिनी कृषक समृद्धि योजना, ये किस चीज़ से रिलेटेड है? तो जो गौवंशीय पशु हैं उनकी नस्ल सुधार और दुग्ध उत्पादकता में वृद्धि के लिए जो नंद बाबा मिशन चलता है उसी के तहत ये इस योजना को शुरू किया गया है। ठीक, क्या किया जाएगा यहाँ पे? उच्च दुग्ध उत्पादन क्षमता के जो गौवंश हैं उसमें सुधार होगा और दूसरी ओर पशुओं की दुग्ध उत्पादन क्षमता में भी बढ़ोतरी होगी, ठीक है। फिर योजना के पहले चरण में योगी सरकार ने कहा है कि लाभार्थी को 25 दुधारू गायों की 35 इकाइयाँ स्थापित करने के लिए गायों की खरीद से लेकर संरक्षण और भरण पोषण जैसी मदों में सब्सिडी देगी सरकार, ठीक है। 3 चरणों में सब्सिडी दी जाएगी और ये जो योजना है अभी 10 मंडल में है सिर्फ, ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। फिर नेक्स्ट है कि एलिजिबिलिटी क्या है, किन लोगों को इसका लाभ मिलेगा, तो जो कम से कम 3 वर्ष का गौ पालन का अनुभव होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट है, हाँ इसको भी देख लीजिए। देखिए इस योजना का लाभ, देखिए पूर्व में भी कुछ जो है योजनाएं चल रही हैं, जैसे कामधेनु, मिनी कामधेनु, माइक्रो कामधेनु, इसके जो लाभार्थी हैं वो इस वाली योजना का लाभ नहीं उठा सकेंगे, ठीक है। फिर यही भी पढ़ लीजिएगा कि कौन सी सरकार है जिसने गायों की गणना गणना कराने का निर्णय लिया है, तो कौन सी सरकार है? उत्तर प्रदेश सरकार। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गायों की गणना करने का निर्णय लिया गया है, ठीक है। फिर चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है शिव थीम वाले इंटरनेशनल स्टेडियम का शिलान्यास। अब देखिए इस स्टेडियम का शिलान्यास हमारे पीएम साहब ने किया है, ध्यान रखिएगा। अभी तक जितने भी शिलान्यास या जितने भी उद्घाटन हम लोगों ने देखे हैं सीएम साहब ने किया था, लेकिन ये वाला जो शिलान्यास है इंटरनेशनल स्टेडियम वाराणसी में, इसका शिलान्यास हमारे पीएम साहब करेंगे, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है, प्रतापगढ़ जंक्शन सहित उत्तर प्रदेश के तीन रेलवे स्टेशनों के नामों में परिवर्तन कर दिया गया है। अभी देखिए, जम्मू कश्मीर में एक उधमपुर रेलवे स्टेशन था, उसका नाम बदलकर शहीद कप्तान तुषार महाजन कर दिया गया। ठीक, अब प्रतापगढ़ सहित तीन रेलवे स्टेशन हैं जिनका नाम बदला गया है। ठीक है, पहला कौन सा है? प्रतापगढ़ का जो नाम है, स्टेशन का नाम, वो हो जाएगा माँ बेल्हा देवी धाम प्रतापगढ़ जंक्शन। ठीक है, फिर दूसरा अगर बात करें, ठीक है, और फिर दूसरा स्टेशन कौन सा है? अंतु स्टेशन। अंतु स्टेशन का नाम रखा गया है माँ चंडिका देवी धाम अंतु। ठीक, उसके बाद बिश्नाथगंज स्टेशन का नाम बदलकर शनिदेव धाम बिश्नाथगंज कर दिया गया है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश बना देश का चौथा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम वाला प्रदेश। ठीक, इसको बस इसका फैक्ट आपको याद रखना है। अच्छा हाँ, ये याद रखिएगा कि वर्तमान में देश में 108, मतलब अब 109 हो गई हैं, तो यूनिकॉर्न कंपनियां हैं जिसमें से आठ जो है वो उत्तर प्रदेश में है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक, यूनिकॉर्न कंपनियां वो होती हैं जिनकी वैल्यूएशन एक अरब डॉलर से अधिक होती है। इस प्रकार सूनिकॉर्न, सूनिकॉर्न का मतलब जो अब आगे यूनिकॉर्न बनने वाली हैं, तो उन स्टार्टअप को कहा जाता है जिसमें निकट भविष्य में यूनिकॉर्न बनने की क्षमता होती है। तो दो हैं, एक अप क्लास प्लस और एक इन शॉर्ट्स। ठीक है, उसके बाद आगे अब देखिए वही जो अभी हम लोगों ने चीज़ें पढ़ी है, अब उसका तथ्य सार थोड़ा एक्स्ट्रा भी है। ठीक, तो इसको बस जल्दी जल्दी देख लेते हैं। हाल ही में ऑनलाइन ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश भारत का जीडीपी में कितने प्रतिशत का योगदान कर रहा है? तो दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है 9.5 प्रतिशत का योगदान करके। पहले नंबर पे कौन है? महाराष्ट्र, जो कितना योगदान कर रहा है? 15.7 परसेंट। ठीक है, फिर नेक्स्ट है जो लीड्स सर्वे रिपोर्ट आती है logistic ease across different states, उसमें लगातार दूसरे वर्ष उत्तर प्रदेश को लैंडलॉक राज्यों में अचीवर्स प्रदेश की श्रेणी में रखा गया है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश ने कहाँ पर प्रदेश के पहले उन्नत बाल चिकित्सा केंद्र स्थापना को मंजूरी दी है? तो S G P G I Lucknow में। उसके बाद उत्तर प्रदेश की सरकार ने हाल ही में <clears throat> बनटंगिया समुदाय, एक समुदाय है, उसके कौशल को निखारने के लिए किस जिले में वनटंगिया ग्राम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया है? तो गोंडा में। ठीक है, नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय द्वारा हाल ही में खिलाड़ियों के लिए कुशल खिलाड़ी कोष योजना शुरू की है? तो लखनऊ विश्वविद्यालय ने। ठीक है, नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रदेश का पहला सेमीकंडक्टर पार्क? तो गौतम बुद्ध नगर। हाल ही में उत्तर प्रदेश स्थित कौन सा रेलवे स्टेशन उत्तर मध्य रेलवे का छठा ईट राइट स्टेशन बन गया है? तो आगरा कैंट। ठीक है, इससे पहले कारपुन सेंट्रल को दिया गया था।
उसके बाद कौन देता है ये सर्टिफिकेट? तो food safety and standard authority of India. Next है, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? दस दिसंबर को। उत्तर प्रदेश के किस शहर में पहली बार ट्रांसजेंडर प्राइड वॉक का आयोजन किया गया है? तो लखनऊ में किया गया है। नेक्स्ट, केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में उत्तर प्रदेश के किन शहरों में यूनिटी मॉल, तो तीन जगह, लखनऊ, आगरा और वाराणसी में यूनिटी मॉल खोलने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है? तो अभी हम लोगों ने देखा था वाराणसी में। नेक्स्ट, पच्चीस नवंबर को उत्तर प्रदेश सरकार no no non veg day मनाने की घोषणा की गई है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। उत्तर प्रदेश में बहने वाली नदी जिसमें सौर ऊर्जा से चलने वाला रामायण नामक जहाज चलाने की योजना की गई है, तो सरयू अयोध्या में। फिर उत्तर प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय व्यापार शो का आयोजन कहाँ पे किया गया? ग्रेटर नोएडा में। उत्तर प्रदेश सरकार ने छात्रों के लिए समान अवसर सुनिश्चित करने के लिए किस अभियान की शुरुआत की है? तो हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान। फिर यहाँ दिल्ली नहीं होगा, यहाँ अहमदाबाद होगा, अभी हम लोगों ने पीछे पढ़ा था। वैश्विक मत्स्य पालन सम्मेलन में उत्तर प्रदेश को मत्स्य पालन के लिए अंतर्देशीय मत्स्य पालन में प्रथम पुरस्कार मिला है। ठीक है, ये भी हम लोगों ने ऊपर देखा था अभी कि आ, किन उत्पादों पर हलाल लेबल प्रतिबंध लगा दिया गया है, तो डेयरी उत्पाद, चीनी, बेकरी आइटम्स, पेपरमिंट ऑयल, नमकीन और खाद्य पदार्थ, मतलब जो मांस वाले उत्पाद हैं उनको छोड़ के बाकी किसी उत्पाद पे हलाल लेबल नहीं लगाया जा सकता। फिर उत्तर प्रदेश की वह प्रशासनिक अधिकारी जिन्हें, अच्छा ये दो बार हो गया है, ठीक है, जिन्हें पिछले दिनों पाकिस्तान में भारतीय दूतावास का प्रभारी नियुक्त किया गया है, तो गीतिका श्रीवास्तव। ठीक है, हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद की स्मृति में कहाँ पर हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने देश का पहला डिजिटल हॉकी म्यूजियम कहाँ पर? झांसी में। जल शक्ति मंत्रालय के जल संसाधन नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग द्वारा जारी लघु सिंचाई योजना पर छठी जनगणना रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा लघु सिंचाई योजना कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। ठीक है, फिर नेक्स्ट है हरदोई का वह पर्वतारोही जिसने 22 अगस्त को यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस, जो कि कहाँ पर है? रूस में, सफलतापूर्वक चढ़ाई करके तिरंगा फहराया, तो अभिनीत मौर्य ने। नेक्स्ट, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण रिपोर्ट में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की श्रेणी में उत्तर प्रदेश के किस जिले ने दूसरा स्थान प्राप्त किया है? तो आगरा ने। ठीक है, नेक्स्ट है जल जीवन मिशन के तहत घर घर पाइपलाइन से पानी की आपूर्ति करने के मामले में कौन सा जो जिला है उत्तर प्रदेश का शीर्ष पर रहा है? तो बुलंदशहर। फिर ये भी हम लोगों ने देखा था अभी तीन से छः साल के बच्चों के लिए हॉट कुक्ड मील योजना की शुरुआत की गई है। ये सबसे पहला ही था, ये भी हम लोग देख चुके हैं कि सोलर एक्सप्रेस के रूप में किसको विकसित किया जा रहा है? बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे। उसके बाद किस स्थान पर स्वतंत्रता सेनानी राजा राव की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? उन्नाव में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारत के पहले रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम का उद्घाटन किया है? साहिबाबाद। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कितने करोड़ रुपए का अनुपूरक बजट पेश किया गया है? तो अट्ठाईस हज़ार सात सौ साठ करोड़ रुपए का अनुपूरक बजट पेश किया गया है। उसके बाद 29 नवंबर 2023 को प्रस्तुत प्रदेश के अनुपूरक बजट में कितने वर्ष से अधिक आयु की महिलाओं को रोडवेज में मुफ्त यात्रा की सुविधा दी गई है? तो 60 वर्ष से अधिक। ठीक है। फिर प्रदेश की पहली एनसीसी प्रशिक्षण एकेडमी कहाँ पर? गोरखपुर में। काशी, मथुरा, विंध्यवासिनी धाम के बाद कहाँ पर श्रीराम अवतरण कॉरिडोर बनाया जाएगा? बस्ती में। भारत का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र उत्तर प्रदेश में। भारत का पहला है, ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश का पहला जल विश्वविद्यालय हमीरपुर बुंदेलखंड में। ठीक है। उत्तर प्रदेश का वह जिला जिसका नाम बदल के हरिगढ़ कर दिया गया, अलीगढ़। उत्तर प्रदेश में वो केंद्रीय विश्वविद्यालय जिसके खुद की सैटेलाइट को लगाने, वही खुद की सैटेलाइट जिसने बनाया है, तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। ठीक है। फिर वह आर्थिक फोरम जिसकी दावोस में 15 से 19 जनवरी 2024 तक होने वाली बैठक में हिस्सा लेने के लिए उत्तर प्रदेश को बुलाया गया, तो विश्व आर्थिक मंच। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के दो उत्पादों को इम्पोर्टेंट है, जीआई टैग दिया गया है, आगरा का लेदर फुटवियर और जलेसर का मेटल क्राफ्ट। फिर उसके बाद कनाडा में आयोजित विश्व पुलिस में, ठीक है, किसको, किस एथलीट ने सिल्वर पदक, तो सोनम है अमरोहा की और कनाडा में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में देश का पहला देश का पहला वैदिक थीम पार्क का उद्घाटन किया गया है? तो नोएडा उत्तर प्रदेश में। देश का मतलब कि भारत का पहला। फिर उत्तर प्रदेश द्वारा किसे 14 जुलाई को उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो अरविंद कुमार, ध्यान रखिएगा इसको। फिर लास्ट है कि बाईस वर्ष बाद जिला स्तरीय ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ पे किया गया? वाराणसी में। तो ये था हमारा यूपी स्पेशल पूरा जो करंट अफेयर है। तो इसको अच्छे से पढ़िएगा, दो तीन बार पढ़ ली, पढ़ लेंगे तो आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी क्योंकि बहुत थोड़ा सा है। ठीक है, तो पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you.